Hello students, welcome to the Rajendra Samrat Academy. इस वीडियो में हम स्टार्ट करते हैं CLASS 9th का Geography का चैप्टर टू। लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था चैप्टर वन, ठीक है। अभी चैप्टर है जो सेकंड है, इसका नाम है भारत का भौतिक स्वरूप। अब आकार और स्थिति हमने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा था, उसमें देखा था, और इसमें अब हम ये पढ़ेंगे जो इसके भौतिक स्वरूप है वो उनके बारे में हम इसमें पढ़ेंगे, ठीक। जैसा कि आप जानते हैं कि भारत विभिन्न स्थलाकृतियों वाला एक विशाल देश है। स्थलाकृति मतलब कहीं पे पहाड़ है, कहीं पे खा, मतलब खाई है, घाटियां हैं, कहीं प्लेन है, कहीं ऊंचे है तो कहीं मरुस्थल है, कहीं पे बर्फीला है तो कहीं पे ऐसे है। आप किस प्रकार के क्षेत्र भूभाग में रहते हैं? यदि आप मैदानी क्षेत्र में रहते हैं तो आप वहाँ के दूर तक फैले विशाल मैदान से परिचित होंगे, और यदि पर्वतीय क्षेत्र में निवास करते हैं तो आप पर्वतीय ढलानों और घाटियों से भली भांति परिचित होंगे। कह रहा है कि मतलब आप जैसे क्षेत्र में रहते होंगे तो वैसे भाग को अच्छे से आप जानते होंगे। अगर पहाड़ों में रहते होंगे तो पहाड़ी क्षेत्र को, अब जैसे मतलब जगह पे आप रहते हो तो उस हिसाब से आप अपने एरिया से तो परिचित हो गए ही, ठीक है ना। तो आप पर्वतीय ढालों और घाटियों से भली भांति परिचित होंगे। वास्तव में हमारे देश में हर प्रकार की भू आकृतियां पाई जाती हैं, जैसा बताया, पर्वत, मैदान, मरुस्थल, पठार या तथा द्वीपीय समूह है, ठीक है। यहाँ देख सकते हो ये ये वाला एरिया जो है हिमालय का पूरा यहाँ तक है, हिमालय के श्रृंखलाएं हैं पूरी मैप में अगर देखोगे। और इधर ये जो है प्लेन है, इधर रेगिस्तान है, ठीक। भारत की भूमि बहुत अधिक भौतिक विभिन्नताओं को दर्शाती है। भूगर्भीय तौर पर प्रायद्वीपीय पठार पृथ्वी की सतह का प्राचीनतम भाग है। जो भूगर्भीय तौर पर अगर देखा जाए तो प्रायद्वीपीय जो पठार है वो पृथ्वी की क्या है सतह पर प्राचीनतम, मतलब सबसे पुराने भाग यही है। इस भूमि का एक बहुत ही स्थिर भाग माना जाता है, इसे जो भूमि का एक बहुत ही स्थिर भाग माना जाता है जो पठार है। परंतु हाल के भूकंपों में भूकंपों ने इसे गलत साबित कर दिया है। कह रहे हैं कि पहले माना जाता था, लेकिन जब भूकंप ने इसे गलत साबित कर दिया, जो यहाँ पे जो भूकंप आए थे तो इसे गलत। हिमालय एवं उत्तरी मैदान हाल में बनी स्थलाकृतियाँ हैं। कह रहे हैं कि ये जल्दी में, जैसे अभी हमने पढ़ा था नवीनतम या स्थलाकृति थी, नवीनतम पहाड़ थे, तो यहाँ पे भी वही कह रहा है कि जो ये जल्दी में ही बने हुए हैं, मतलब या तो स्थलाकृति हाल में ही, मतलब जब भारत अलग, जैसा कि आपने पढ़ा होगा कि अलग प्लेट से टकराने से जो प्लेटें जब टकराई हैं, भारत आया है एशिया में खिसकता खिसकता चला आया है। पहले दूसरे जगह पे था भारत, अब वहाँ से खिसकता खिसकता जब आया तो आपसी जब सिक्स क्लास में पढ़ोगे आप तो उसमें देखने को मिलेगा फिफ्थ सिक्स में कि भारत जब इधर आया एशिया द्वीप में तो यहाँ पे टकराने की वजह से हिमालय का क्या हुआ, निर्माण हुआ। उसके पहले यहाँ पे सागर था। में बनी स्थलाकृति है। भूगर्भ वैज्ञानिकों के अनुसार हिमालय पर्वत एक अस्थिर भाग है। ये स्थिर भाग नहीं है, अस्थिर भाग है। हिमालय की पूरी पर्वत श्रृंखला एक युवा स्थलाकृति को दर्शाती है, जिसमें ऊँचे शिखर, गहरी घाटियाँ तथा तेज बहने वाली नदियाँ हैं। यहाँ घाटियाँ भी हैं और स्थलाकृति भी ऊँची है, अलग-अलग बनी हुई है, पर्वत शिखर भी है और नदियाँ भी हैं जो तेज पानी का बहाव उनमें है, जैसा कि जानते ही हो। आते हैं नेक्स्ट पेज पे। तो उत्तरी मैदान जलोढ़ निक्षेपों से बने हुए हैं। जो भारत के जो उत्तरी मैदान है वो जलोढ़ जो है उनके निक्षेपों से बने हुए हैं। प्रायद्वीपीय पठार आग्नेय तथा रूपांतरित शैलों से, शैलों वाली कम ऊँची पहाड़ियों एवं चौड़ी घाटियों से बने हुए हैं। जो आग्नेय शैल होती हैं, जैसे भूकंप वगैरह में उसमें ज्वालामुखी से फटने से हुई हैं, और ये रूपांतरित मतलब जो कायांतरित एक तरह से कहते हैं, जो शैल जैसे कभी भी चेंज हो जाती है, खिसक गई ज़मीन, भूकंप आ गया तो ज़मीन खिसक विसक जाती है, तो कभी जहाँ पहाड़ होता है वहाँ खाई भी बन सकती है, कुछ भी हो सकता है, घाटियों से बना है। भूकंप मुख्य भौगोलिक वितरण। अब कह रहे हैं कि जो जो ज़मीन का जो भारत का है एरिया, वो किस तरह से इसका वितरण हुआ है, तो भारत की भौगोलिक आकृतियों को निम्नलिखित वर्गों में विभाजित किया जा सकता है। जैसे हिमालय पर्वत श्रृंखला, उत्तरी मैदान, प्रायद्वीपीय पठार, भारतीय मरुस्थल, तटीय मैदान और द्वीपीय समूह। इन छह भागों में भारत को बांटा जा सकता है। तो पर्वत, हिमालय पर्वत देखते हैं पहले। हिमालय पर्वत भारत की उत्तरी सीमा पर विस्तृत हिमालय भूगर्भीय रूप से युवा एवं बनावट के दृष्टिकोण से वलित पर्वत श्रृंखला है। जो भारत का है युवा कहा जाता है क्योंकि ये नया है और फिर यहाँ नदियों का बहाव हमेशा चलता रहता है और ये अपनी ऊंचाई भी लगभग कुछ ना कुछ ये बढ़ाता ही रहता है, धीरे धीरे इसकी बढ़ती ही रहती है। ये पर्वत श्रृंखला पश्चिमी पूर्व दिशा में सिंधु से लेकर ब्रह्मपुत्रा तक फैली है। तो ये अंडरलाइन कर लेना, जो पर्वत श्रृंखला है ये कहाँ से लेकर, सिंधु से लेकर ब्रह्मपुत्रा तक फैली है। हिमालय विश्व की सबसे ऊँची पर्वत श्रेणी है। जो हिमालय जो है विश्व की सबसे ऊँची पर्वत श्रेणी है।
और एक अत्यधिक असम अवरोधों अवरोधों में से एक है। जो कह रहे हैं कि ये किसी चीज़ को रुकावट करता है, जैसे कहते हैं ना उत्तर में हिमालय खड़ा, तो वो उत्तर में खड़ा है तो उधर की हवाएँ इधर आने से रोकता है और इधर की हवाएँ जो इधर का जो मौसम होता है उधर जाने से रोकता है। तो इससे हमें बहुत लाभ होता है। आगे इसको भी पढ़ेंगे। ये लगभग 2400 किलोमीटर की लंबाई में फैला एक अर्धवृत्त का निर्माण करता है। तो ये कह रहे हैं 2400 किलोमीटर में लगभग ये फैला हुआ है और जो अर्धवृत्त का निर्माण करता है। इसकी चौड़ाई कश्मीर में 400 किलोमीटर, ये जितना दिया जा रहा है अब ये सारा अंडरलाइन करने जाना, पॉइंट टू पॉइंट लिख लेना। जो इसकी चौड़ाई है कश्मीर में 400 किलोमीटर है, अरुणाचल में 150 किलोमीटर है। पश्चिमी भाग की अपेक्षा पूर्वी भाग की भाग की ऊंचाई में अधिक विविधता पाई जाती है। कह रहे हैं जो पश्चिमी भाग में है 400 किलोमीटर, उससे उससे ज़्यादा विविधता जो है कि उसमें पूर्वी भाग में पाई जाती है। अपने पूरे देशांतरीय विस्तार के साथ हिमालय को तीन भागों में बांटा जाता है। तो देशांतरीय विस्तार के हिसाब से हिमालय को तीन भागों में बांटा जाता है। इन श्रृंखलाओं के बीच बहुत अधिक संख्या में घाटियां पाई जाती हैं और जो ये पर्वत श्रृंखला है इनके बीच में बहुत ज़्यादा घाटियां पाई जाती हैं। जैसे दो पर्वत के बीच से रास्ता होगा वो घाटियां पाई जाती हैं। सबसे उत्तरी भाग में स्थित श्रृंखला को महान एवं आंतरिक हिमालय या हिमाद्री कहते हैं। तो ये भी अंडरलाइन कर लेना, जो उत्तर सबसे उत्तरी भाग में जो पाया जाता है उसे हम महान या आंतरिक हिमालय या हिमाद्री कहते हैं। यह सबसे अधिक सतत श्रृंखला है, ये जो है सतत श्रृंखला है, मतलब जुड़ी हुई है, जिसमें 6000 मीटर की औसत ऊंचाई वाले सर्वाधिक शिखर पाए जाते हैं। तो ये जो उत्तरी हिमालय है इसमें लगभग जो हाई हाइट है पहाड़ों की 6000 मीटर तक की औसत ऊंचाई है। इसमें हिमालय की मुख्य सभी सभी मुख्य शिखर कह रहे हैं, इसमें जो हिमालय के जो मुख्य शिखर हैं वो कौन कौन से हैं? देखो ये जगह के नाम से दिया गया है, कौन सा हिमालय कहाँ है और कौन सी जगह में स्थित है, उसकी ऊंचाई कितनी है, ये सारी दी गई है। तो माउंट एवरेस्ट नेपाल में है, 8848 किलोमीटर इसकी जो ऊंचाई, ये मीटर में है, सॉरी, जो माउंट एवरेस्ट है नेपाल में स्थित है, ठीक। और उसके बाद ये इसकी ऊंचाई जो है 8848 मीटर ऊंचाई है इसकी। उसके बाद है कंचनजुंगा, ठीक है, कंचनजंगा जिसको बोलते हैं, भारत में स्थित है, ये 8598 मीटर ऊंचा है। तो सबसे ऊंचा तो यही हुआ माउंट एवरेस्ट, जैसे जानते ही हो, ठीक है। उसके बाद आता है मकालू, मकालू पर्वत भी नेपाल में है, 8481 मीटर ऊंचाई है। और धौलागिरी पर्वत नेपाल में ये भी है, जैसे तीन पर्वत हैं ये नेपाल में ही है बड़े बड़े। धौलागिरी पर्वत 8172 मीटर इसकी ऊंचाई है। आगे देखते हैं, नंगा पर्वत भारत में है, ये 8126 मीटर इसकी ऊंचाई है। और अन्नपूर्णा पर्वत नेपाल 8078 मीटर इसकी ऊंचाई है। नंदा देवी भारत में है, ठीक, और ये 7817 मीटर ऊंचाई है। कामेट है भारत में 7756 मीटर ऊंचाई है। नामचा बरुआ पर्वत जो है पहाड़, ये भारत में स्थित है, 7756 मीटर। इन दोनों की लगभग ऊंचाई सेम है, कामेट और नामचा बरुआ की। और गुरुल्ला मंधाता, गुरुल्ला मंधाता नेपाल में है, 7728 मीटर ऊंचाई है। लगभग जितने भी मतलब हाई हाईएस्ट जो पहाड़ हैं हाइट वाले, वो नेपाल में ही पाए जाते हैं, ठीक। और ने, नेपाल भारत से लगा ही हुआ है, तो इसलिए दोनों ही मतलब आसपास ही हैं। तो दोनों बहुत सारी पर्वत श्रृंखला, क्योंकि वो यहाँ से देखोगे तो ऊपर से ऐसे करके जा रही है तो आसाम तक है, हिमालय से लेकर तो सारा ही वो साइड में नेपाल है थोड़ी दूर में, जैसा यहाँ देख सकते हो, ठीक है ना। ये रहा नेपाल, ये है, ठीक। अन्य यहाँ पर्वत का देखो, ये मैप दिया हुआ है, ठीक है ना। कामेट है, नंदा देवी है, इसको देख सकते हो, ठीक। केटू काराकोरम दे रखा है ये रहा, ठीक है। और सारे पहाड़ दे, नंगा पर्वत ये है, और हिमालय का पूरा देखा है, धौलागिरी, अन्नपूर्णा, नंदा देवी, कामेट, शिवालिका श्रेणी, ये सारी लगी पड़ी हैं। और माउंट एवरेस्ट ये रहा, कंचनजंगा, मकालू ये रहा, ठीक, ये रहा मकालू। महान हिमालय के वलय की प्राकृतिक असम असमित है। हिमालय के इस भाग का क्रोड ग्रेनाइट का जो हाँ हिमालय का हिमालय के इस भाग का क्रोड ग्रेनाइट का बना है। यह श्रृंखला हमेशा बर्फ से ढकी रहती है। जो ये हिमालय का पर्वत है, ये हमेशा क्या है, बर्फ से ढके रहते हैं तथा इससे बहुत सी हिमानियों का प्रवाह होता है, मतलब नदियों का प्रवाह होता है। देखते हैं, महान हिमालय में पाई जाने वाली हिमानियों तथा दर्रों दर्रों से दर्रों के नाम। कह रहे हैं कि यहाँ पे ये जो दिया हुआ है, इसमें जो हिमानियाँ पाई जाती हैं और दर्रे पाए जाते हैं, उनका नाम ज्ञात करने के लिए तो ये खुद से कर लेना। भारत के उन राज्यों के नाम जहाँ पर दिए दिए गए ऊंचे शिखर स्थित हैं। भारत के उन राज्यों के नाम जहाँ पे ये सारे पहाड़ स्थित हैं, तो मैप में भी दिया गया है कौन कौन सी जगह में ये सारे हैं।
हिमाद्री के दक्षिण में स्थित श्रृंखला सबसे अधिक जो हिमाद्री की जो दक्षिण में स्थित है, जैसे हिमाद्री के दक्षिण में स्थित श्रृंखला सबसे अधिक असम में है। तो यहाँ पे दिया हुआ एक राज्य का नाम मिल गया, असम में है, एवं हिमालय या निम्न हिमालय के नाम से जानी जाती है, या उसे हिमालय या निम्न हिमालय के नाम से जाना जाता है, जैसा अभी हमने पढ़ा था। ठीक। इन श्रृंखलाओं का निर्माण मुख्यतः अत्यधिक संपीड़ित या परिवर्तित शैलों से हुआ है। ये भी अंडरलाइन करने ना, इनका निर्माण जो संपीड़ित या परिवर्तित शैलों से हुआ है, जो परिवर्तित मतलब हमेशा अपना रूप बदलती रहती हैं, परिवर्तन होता है, तो उन शैलों से हुआ हुआ है, या तो प्रेशर दबाव की वजह से इनका जैसे दो अभी कुछ दो साइड से दबाव पड़े तो बीच में चीज़ जैसे मिट्टी है, पहाड़ है, तो वो उठना शुरू कर देता है, तो ठीक उसी तरह से इसका हिमालय का निर्माण हुआ। इनकी ऊंचाई 3700 मीटर से 4500 मीटर के बीच तथा औसत चौड़ाई 50 किलोमीटर है। यह जो इनकी ऊंचाई है 3700 मीटर से लेके पैंतालीस सौ लगभग 4500 मीटर के बीच में ही है। औसत जो है 50 किलो, चौड़ाई जो है 50 किलोमीटर है, जबकि पीर पंजाल श्रृंखला सबसे लंबी तथा सबसे महत्वपूर्ण श्रृंखला है। ये अंडरलाइन कर लेना, जो इसकी जो पीर पंजाल जो है, पीर पंजाल श्रृंखला है, जो पर्वत श्रृंखला है, ये सबसे चौड़ी है, सबसे लंबी है, एक तरह से चौड़ी नहीं कह सकते, लंबी है, सबसे महत्वपूर्ण श्रृंखला भी है। और धौला धौलाधर जो है, धौलाधर एवं महा महाभारत श्रृंखला भी महत्वपूर्ण है। जो ये धौलाधर है और महाभारत श्रृंखला है, ये भी क्या है, बहुत महत्वपूर्ण है। इसी श्रृंखला में कश्मीर की घाटी तथा हिमाचल हिमाचल के कांगड़ा एवं कुल्लू की घाटियां स्थित हैं। इसी श्रृंखला में कौन सी, महाभारत और धौलाधर जो श्रृंखला है, इसी श्रृंखला में जो हिम ये घाटी है, कश्मीर की घाटी, हिमाचल के कांगड़ा एवं कुल्लू की घाटियां स्थित हैं। काफ़ी सुंदर होती है, बर्फबारी वहाँ पे होती है और वहाँ के फूल वगैरह भी काफ़ी, जो दृश्य है बहुत अच्छा सुंदर ही होता है वहाँ का। कुल्लू मनाली जब ज़्यादातर टूरिस्ट वहाँ जाते रहते हैं। कांगड़ा मंदिर भी है, कांगड़ा देवी है, और वहाँ पे वो ज्वाला जी का मंदिर है कांगड़ा में। इस क्षेत्र को पहाड़ी नगरों के लिए जाना जाता है। जो ये क्षेत्र है यहाँ पे पहाड़ी नगर हैं ज़्यादातर, और ज़्यादातर टूरिस्ट भी आते जाते रहते हैं लगभग। हिमालय की सबसे बाहरी श्रृंखला को शिवालिका कहा जाता है, तो ये भी अंडरलाइन कर लेना कि हिमालय की जो सबसे बाहरी श्रृंखला है उसको शिवालिका कहा जाता है। इनकी चौड़ाई 10 से 50 किलोमीटर तथा ऊंचाई 9 से 1100 यानी 1100 मीटर की ऊंचाई के बीच होती है। इतनी ही ऊंचाई होती है जो आउटर जो इसकी श्रृंखला होती है बाहरी।
ये श्रृंखलाएँ उत्तर में स्थित मुख्य हिमालय की श्रृंखलाओं से नदियों द्वारा लाई गई संपीड़ित अवसादों से बनी गई है। जो ये जो पहाड़ी जो बनी हुई है, ये नदियों द्वारा जो मिट्टी वगैरह बहा के लाती है, उसी से ये बनी हुई है। ये घाटियाँ ये घाटियाँ बजरी तथा जलोढ़ की जलोढ़ की मिट्टी मिट्टी परत से ढकी हुई हैं। जो ये जो घाटियाँ हैं, ये बजरी और जलोढ़ जो टुकड़े वगैरह होते हैं, पथरीली जो पहाड़ों से टूट टूट के आते हैं, वो और जलोढ़ मिट्टी से जलोढ़ की मोटी परत इस पर ढकी हुई है। निम्न हिमाचल तथा निम्न हिमाचल तथा शिवालिका के बीच में स्थित लंबवत घाटी को दून के नाम से जाना जाता है। जो इनके बीच में जो ये घाटी है, लंबी घाटी, उसको हम दून के नाम से जान सकते हैं। कुछ प्रसिद्ध दून हैं, जैसे देहरादून, कोटिल दून और पाटली दून। तो इन्हें दून के नाम से जाना जाता है, जो देहरादून हो गई और कोट, कोटिल दून एवं पाटिल दून। तो इसे भी अंडरलाइन कर लेना। ये ये जितने भी चैप्टर हैं ज्योग्राफी के बेटा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक एक पॉइंट इसमें इंपॉर्टेंट है। तो आते हैं नेक्स्ट पेज पे, ये दे रखा है, यहाँ पे देख सकते हो, पूरा मैप है, ठीक है। मालवा का पठार, विंध्य विंध्य श्रेणी और सतपुड़ा श्रेणी, सतपुड़ा जो ये नर्मदा और ताप्ती नदी के बीच में जो पहाड़ी आती है, ये ये सतपुड़ा श्रेणी आती है, महा, महादेव पहाड़ियाँ हो गई, ठीक है ना। यहाँ पे जितना सारा है ये आपके मैप में दिया गया है। अरावली की श्रेणी यहाँ पे है, सु, सुलेमान श्रेणी पर्वत श्रेणी, ये सुलेमान पर्वत श्रेणी हो गई। ये सारा पूरा यहाँ से देखो, ये सारा पूरा पहाड़ों का ही मैप है पूरा दिया गया इसमें। तो आते हैं आगे, ये हिमालय पर्वत का जो चित्र दिया गया है देख सकते हो, ठीक। हमें ये क्या बर्फ़ से ढका पड़ा है, यही बर्फ़ जो गर्मियों में धीरे धीरे पिघलती हैं, इसी से ये हमेशा जो कि गंगा नदी, यमुना नदी है, जो बड़ी बड़ी नदियां हैं, इनमें पानी बन के बहता रहता है। इस उत्तर के उत्तर के अतिरिक्त अतिरिक्त इस उत्तर दक्षिण के अतिरिक्त हिमालय को पश्चिम से पूर्व तक स्थित क्षेत्रों के आधार पर भी विभाजित किया जाता है। अब क्या क्षेत्रीय विभाजन भी इसमें है, ठीक है, पूरब से पश्चिम जो अलग अलग क्षेत्रों में भी इसे बांटा गया है। इन वर्गीकरण को नदी घाटियों की सीमाओं के आधार पर किया गया है। इनका जो वर्गीकरण किया गया है नदी घाटियों के आधार पर इसकी सीमाएं बांटी गई हैं। उदाहरण के लिए जैसे कि सतलुज एवं सिंधु के बीच स्थित हिमालय के भाग को पंजाब हिमालय के नाम से जाना जाता है। तो यह अंडरलाइन कर लेना, सतलुज नदी और जो सिंधु नदी है इसके बीच के जो हिमालय है इसको पंजाब हिमालय के नाम से, कभी कभी अगर किसी ने पूछ लिया कि इस पंजाब हिमालय कहाँ स्थित है? तो सिंधु और सतलुज नदी के बीच में स्थित है। लेकिन पश्चिम से पूर्व तक क्रमशः इसे कश्मीर तथा हिमाचल हिमालय के नाम से जाना जाता है। और पश्चिम से अगर पूरब की तरफ जाएंगे तो वहाँ पे क्या है, ये अरुणाचल प्रदेश की तरफ जैसे जाओगे तो उधर क्या है, ये सिर्फ हिमा-, हिमाचल और हिमालय के नाम से ही जाना जाता है। सतलुज तथा काली नदी के सतलुज तथा काली नदी के बीच स्थित हिमालय के भाग को कुमाऊं हिमालय के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ इस पैराग्राफ में बता रहा है कि आपको कि अलग-अलग जगह जगह पे हिमालय को किस किस नामों से जाना जाता है, जो इसकी श्रृंखलाएं हैं। काली तथा तीस्ता नदी नेपाल हिमालय एवं तीस्ता तथा दिहांग नदी असम हिमालय का सीमांकन करती है। तो यहाँ पे ये भी क्या है कि अलग-अलग हिमालय को नाम से बांट दिया करती है। हिमालय के कुछ क्षेत्र नाम पता कीजिए, कह रहे तो और भी कुछ क्षेत्र है तो उसके नाम पता कर देना, मैप में वैसे भी दिया गया है और आगे भी पता लग जाएगा। ब्रह्मपुत्र हिमालय की सबसे पूर्वी सीमा बनती है। जो ब्रह्मपुत्र है हिमालय की सबसे पूर्वी सीमा बन, मानी जाती है। दिहांग महाखड गार्ज के बाद हिमालय दक्षिण की ओर एक तीखा मोड़ बनाते हुए भारत की पूर्वी सीमा के, ये हिमालय का दृश्य है, देखो रंग बिरंगी घास है, फूल फला दे रखे हैं इसमें। पूर्वी सीमा की ओर ये फिर क्या करता है, बढ़ने लगता है, साथ फै-, फैल जाता है। इन्हें पूर्व, पूर्वांचल या पूर्वी पहाड़ियाँ तथा पूर्व पर्वत श्रृंखलाओं के नाम से जाना जाता है। तो पूर्व में जब ये जाता है तो पूर्वांचल और पूर्वी पहाड़ियाँ तथा पर्वत श्रृंखलाओं के नाम से जाना जाता है। ये पहाड़ियाँ उत्तर पूर्वी राज्यों से होकर गुजर, गुजरती हैं। जो ये पहाड़ियाँ हैं उत्तर पूर्वी राज्यों से होकर गुजरती है तथा मजबूत बलुआ पत्थरों और अवसादी अवसादी शैल है। जो इसमें जो है जो गुजरती है ये क्या क्या है, मजबूत बलुआ और पत्थर जो कि अवसादी शैल से बना हुआ है। ये घने जंगलों से ढकी हुई हैं। जो इधर जैसी पूर्व की तरफ गुजरती जाती है तो और भी ज़्यादा ये जंगलों से ढकी हुई हैं तथा अधिकतर समांतर श्रृंखलाओं एवं घाटियों के रूप में फैली हुई हैं। समांतर श्रृंखला जैसे पहाड़ी श्रृंखला बनी हुई है या फिर घाटियों के रूप में ये बनी हुई है। पूर्वांचल में पटकाई, नागा, नागा मिजो तथा मणिपुर पहाड़ियाँ शामिल हैं इसमें। जो ये पहाड़ियाँ हैं इनके नाम दे रखा है कि पूर्वोत्तर में जाते वक्त ये इन पहाड़ियों के नाम से पटकाई, नागा, मिजो तथा मणिपुर पहाड़ियों के नाम से जानी जाती है, शामिल है। तो ये भी अंडरलाइन कर लेना, जो पूर्वोत्तर की तरफ जा रही हैं पहाड़ियाँ तो इन नामों से जानी जाती हैं।
अब आती है अगली हेडिंग हमारी उत्तरी मैदान। <clears throat> उत्तरी मैदान जो है, उत्तरी मैदान तीन प्रमुख नदी प्रणालियों सिंधु, गंगा एवं ब्रह्मपुत्रा तथा उनकी सहायक नदियों से बना हुआ है। तो ये अंडरलाइन करना जो ये उत्तरी मैदान बना हुआ है उन तीन नदियों के सहायता से बना हुआ है। तीन नदियों की सहायता से मतलब कैसे बना हुआ है, ये नदियाँ जो मलबा, जो बालू, रेत सब बहा के, मिट्टी बहा के लाती हैं, तो ये प्लेन एरिया में क्या करती है, छोड़ती चली जाती हैं, जिससे ये मैदान बन गया और काफ़ी उपजाऊ होता है। यह मैदान जलोढ़ मृदा से बनी हुई है, जो मिट्टी बहा के लाती हैं वो जलोढ़ मृदा है। लाखों वर्षों से हिमालय के गिरिपद में स्थित बहुत बड़े बेसिन द्रोणी में जलोढ़ों जलोढ़ों का निक्षेप हुआ। कह रहा है कि जो जलोढ़ मृदा थी उसका निक्षेप हुआ, जिसमें, जिससे इस उपजाऊ मैदान का निर्माण हुआ है। इसका विस्तार सात लाख वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र पर है। इसका जो विस्तार है, जो उत्तरी मैदान, उत्तर का मैदान है, वो सात लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ। तो ये भी अंडरलाइन कर लेना, नोट्स में लिख लेना। यह मैदान लगभग 2400 किलोमीटर लंबा एवं 240 से 320 किलोमीटर चौड़ा है। यह संघ जनसंख्या वाला भौगोलिक क्षेत्र है। इस क्षेत्र में ज़्यादातर जनसंख्या पाई जाती है। समृद्ध मृदा आवरण, पर्याप्त पानी की उपलब्धता एवं अनुकूल जलवायु के कारण कृषि की दृष्टि से यह भारत का अत्यधिक उत्पादक क्षेत्र है। जैसा कि बहुत ज़्यादा ये उपजाऊ क्षेत्र है, क्योंकि मिट्टी बहा के लाती है, गंगा गंगा है, ब्रह्मपुत्रा है, ठीक है, और सिंधु नदी है, जहाँ से ये सारा बहुत ज़्यादा मिट्टियों का जो मैदान बन गया है, ये बहुत उपजाऊ होता है। और इनके आसपास होने की वजह से इनमें पानी की तो कमी होती नहीं है, इनकी सिंचाइयाँ भी नदियों से ही हो जाती है, तो इसकी वजह से ये क्षेत्र काफ़ी उपजाऊ माने जाते हैं। उत्तरी पर्वतों से आने वाली नदियाँ निक्षेपण कार्य में लगी हैं। ये वहाँ से वो बहा के लाती रहती हैं मिट्टी वगैरह और इधर छोड़ती चली जाती है। नदी के निचले भागों में ढाल कम होने के कारण नदी की गति कम हो जाती है। अब ऊपर से तो आती है बहुत तेज़ी से, अब जब पानी अगर तेज़ी से जाएगा तो बहुत चीज़ें अपने साथ बहा के लाता ही लाता है, और जब प्लेन एरिया में, मैदानी क्षेत्र में आता है तो वो फिर बहाव कम होता है, जिसकी वजह से वो सारी चीज़ें छोड़ते चले जाते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप नदियाँ द्वीपों का निर्माण करती हैं। द्वीपों मतलब बीच में मिट्टी इकट्ठा हो गई तो एक तरह से द्वीप बन जाते हैं। ये ये नदियाँ अपने निचले भाग में गाद एकत्र हो जाने के कारण बहुत सी धाराओं में बढ़ जाती हैं। अब नदियाँ बहा बहा के लाती हैं, बीच में पानी इकट्ठा हो गया तो दो भागों में बट गई, और दूसरी जगह इकट्ठा हो गया तो वहाँ से तीन भागों, तो ऐसे कई धारा उनकी बनती चली गई। इन धाराओं को वितारिकाएं कहा जाता है। जो ये कई धाराओं में बढ़ जाती है तो इनको हम क्या कहते हैं, वितारिकाएं कहा जाता है। ठीक है, जैसे यहाँ देखो, दोआब का अर्थ होता है दो नदियों के बीच का भाग। ठीक, तो पंजाब का क्या अर्थ इसी तरह से हो गया? पाँच नदियों का ये दिया हुआ है। दोआब शब्दों से, दोआब दो शब्दों से मिलकर बना है, दो तथा आब अर्थात पानी। इसी प्रकार पंजाब भी दो शब्दों से मिलकर बना हुआ, पंज का अर्थ है पाँच तथा आब का अर्थ है पानी, तो पंजाब हो गया। तो पंजाब जो बना हुआ है वो <clears throat> पाँच नदियों के वजह से इसका नाम पंजाब रखा गया है, ठीक है ना। तो एक हो गई सिंधु, रावी, चेनाब, सतलज और झेलम। तो पाँच नदियाँ हैं जो ये इसके आसपास के क्षेत्र से बहती हुई जाती है, जिसकी वजह से पंजाब जो कृषि क्षेत्र में काफ़ी अच्छा तरक्की कर लेता है, ठीक है। तो आगे उत्तरी मैदान को मोटे तौर पर यह तीन उपवर्गों में विभाजित किया गया है। उत्तरी मैदान के पश्चिमी भाग को पंजाब का मैदान कहा जाता है। जो उत्तर का पश्चिमी मैदान है उसे पंजाब पंजाब का मैदान कहा जाता है। सिंधु तथा उसकी सहायक नदियों के द्वारा बनाए गए बनाए गए इस मैदान का बहुत बड़ा भाग पाकिस्तान में स्थित है। जो सिंधु नदी का जो सहायक नदियों के द्वारा बनाया गया मैदान है वो ज़्यादातर पाकिस्तान में स्थित है। सिंधु तथा उसकी सहायक नदियाँ झेलम, चेनाब, रावी, व्यास, सतलज। सिंधु तथा उसकी सहायक नदियाँ झेलम, चेनाब, रावी, व्यास, सतलुज हिमालय से निकलती हैं। देखो ये दे रखा झेलम, चेनाब, रावी, व्यास, सतलुज, ठीक है। मैदान के इस भाग में दोआबों की संख्या बहुत अधिक है। अब दो नदियों से मिलकर ये दो नदियाँ जहाँ क्रॉस करती होंगी, मिट्टियाँ इकट्ठा करके बनाती होंगी, वहाँ पे मैदान बन जाता है, तो दो आब हो जाते हैं, ठीक है। गंगा के मैदान का विस्तार घग्गर तथा तीस्ता नदियों के बीच है, तो ये भी अंडरलाइन करना, मतलब एक एक पॉइंट इसमें अंडरलाइन करने वाली चीज़ है, बहुत इंपॉर्टेंट दे रखा है, इसको अंडरलाइन करके पढ़ सकते हो। ये सारे क्वेश्चन इसमें से लगभग यूपीएससी वगैरह में यहाँ से आते ही आते हैं, बड़े एग्जामों में यहाँ से पूछा ही जाता है। तो अभी से ही कोशिश करना कि ज्योग्राफी जो है और हिस्ट्री वगैरह जो नाइन्थ क्लास से ही अच्छे से पढ़ लेना, ठीक के बीच है। यह उत्तरी उत्तरी भारत के राज्यों हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड के कुछ भाग तथा पश्चिमी बंगाल में फैला हुआ है। जो गंगा है, गंगा का जो मैदानी भाग है ये कहाँ कहाँ तक है? उत्तर प्रदेश होते हुए बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल में ही जाके मतलब ख़त्म हो जाती है, क्योंकि वहाँ तो फिर बंगाल की खाड़ी में जाके मिल जाती है नदी। तो यहाँ तक सारा बहाव है। ब्रह्मपुत्रा का मैदान इससे इसके पश्चिम विशेषकर असम में स्थित है, और ब्रह्मपुत्र जो नदी है ये पश्चिम में इसके स्थित है, उसका मैदान गंगा के। उत्तरी मैदान की व्याख्या समानता इसके उच्चावचों से बिना से बिना किसी विविधता वाले समतल स्थल के रूप में की जा सकती है। यह सही नहीं है।
यह सही यह सही नहीं है कि इन विस्तृत मैदानों की भौगोलिक आकृति में भी विविधता है। ठीक? आकृति विभिन्न विभिन्नता के आधार पर उत्तरी मैदानों को चार भागों में विभाजित किया गया है। जो उत्तर के मैदान है, उनकी आकृति में भी विभिन्नता है तो इसलिए उन्हें चार भागों में बांट दिया गया है। जैसे नदी नदियाँ पर्वतों के, पर्वतों से नीचे उतरते समय शिवालिका की ढाल पर आठ से सोलह किलोमीटर की चौड़ी पट्टी की में गुटका का निक्षेपण करती है। इसे भाबर के नाम से जाना जाता है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी अंडरलाइन कर सकते हो। बुक में अंडरलाइन कर लेना, इसे हाईलाइट भी कर लेना। सभी सरिताएँ इस भाबर पट्टी में विलुप्त हो जाती हैं। जो नदियाँ हैं, जो इसी भाबर में क्या आके लगभग ख़त्म सी, विलुप्त सी हो जाती हैं। इस पट्टी के दक्षिण में ये सरिताएँ एवं नदियाँ पुनः निकलती हैं और फिर यहाँ से जब दक्षिण में निकल जाती हैं तो फिर ये ऊपर आ जाती हैं सामने एवं नम तथा दलदली क्षेत्र का निर्माण करती हैं। और यहाँ पे फिर क्या करती हैं, नमी वाले और दलदल ज़्यादातर दक्षिण क्षेत्र में पाए जाते हैं, जिसे तराई कहा जाता है। नमी वाले जो क्षेत्र होते हैं उन्हें क्या कहता है, तराई एरिया कहा जाता है। यह वन्य प्राणियों से भरा घने जंगलों का क्षेत्र है। जो तराई एरिया जो होता है वो घने जंगलों का क्षेत्र होता है। बंटवारे के बाद पाकिस्तान में आए शरणार्थियों को कृषि योग्य भूमि उपलब्ध कराने के लिए इस जंगल को काटा गया था। जो शरणार्थी थे, जब आए तो इनको कृषि के लिए फिर ज़मीन देने के लिए क्या किया गया था, तो ये जो तराई वाला एरिया था इसको काटा गया था। इस क्षेत्र में दुधवा दुधवा राष्ट्रीय पार्क की स्थिति ज्ञात की गई, कीजिए। जो इस क्षेत्र में है, जो दुधवा नेशनल पार्क है, ये लगभग आपको पूर्वी क्षेत्र में, यहाँ पश्चिमी यूपी में मिलेगा, लग नेपाल के पास बॉर्डर पे है, दुधवा नेशनल पार्क है, यूपी में ही है। उत्तरी मैदान का सबसे विशालतम भाग पुराने जलोढ़ का बना हुआ है। जो उत्तरी मैदान है, सबसे विशालतम जो भाग है उसका वो जलोढ़ मृदा से बना हुआ है। वे नदी वे नदियों के बाढ़ वाले मैदान के ऊपर स्थित हैं। यह वेदिका यह वेदिका जैसे आकृति प्रदर्शित करते हैं। इस भाग को भांगर के नाम से जाना जाता है। जो जो ये वाला भाग है जहाँ पे मतलब पुरानी जलोढ़ मृदा पाई जाती है, वो भांगर के खादर और भांगर की मतलब अंतर भी आता है, पहले से भी और क्लासों में आपने पढ़ा है।
तो इसे भांगर के नाम से जाना जाता है। इस क्षेत्र की मृदा में चूनेदार निक्षेप पाए जाते हैं, इसे, जिसे स्थानीय भाषा में कंकड़ कहा जाता है, ठीक है। बाढ़ वाले मैदानों में नए नए तथा युवा निक्षेपों को खादर कहा जाता है। मतलब नए जो निक्षेप आते हैं उसे खादर और खादर और भांगर यही है, ठीक है ना, इनके अंतर। तो इसको पूरा हाईलाइट कर, कर लेना या अंडरलाइन कर लेना। इसका इनका लगभग प्रत्येक वर्ष पुनः निर्माण होता रहता है। हर साल ये लगभग इनका नया नया मतलब इसके ऊपर नई परत आती रहती है, इसलिए यह उपजाऊ होते हैं तथा गहन खेती के लिए आदर्श होते हैं और यहाँ पे भी मतलब अच्छी खेती हो जाती है। तो इस तरह से लगभग पूरे पैराग्राफ को ही अंडरलाइन कर लेना, इसमें से या तो फिर पॉइंट पॉइंट करके लिख लेना। आगे आता है प्रायद्वीपीय पठार। अब प्रायद्वीपीय पठार क्या है इसको देखते हैं। प्रायद्वीपीय पठार प्रायद्वीपीय पठार एक मेज की आकृति वाला स्थल है, मतलब प्लेन। जैसे मेज रख देते हैं और प्लेन हो जाता है, तो वैसे ही जो प्रायद्वीपीय पठार है एकदम प्लेन में होते हैं, जो पुराने क्रिस्टलीय अग्नीय तथा रूपांतरित शैलों से बना हुआ है। ये अंडरलाइन कर लेना, मतलब कौन कौन सी शैलों से ये बना हुआ है, ठीक। यह गोंडवाना भूमि के टूटने एवं अपवाह के कारण बना है तथा यही कारण है कि यह प्राचीनतम भूभाग एक भूभाग का एक हिस्सा है। इस पठारीय भाग में चौड़ी तथा छिछली पट्टी घाटियाँ एवं गोलाकार पहाड़ियाँ हैं। इसमें जो है छिछली एवं गोलाकार पहाड़ियाँ पाई जाती है। इस पठार के दो मुख्य भाग हैं, मध्य उच्च भू भूमि तथा दक्कन का पठार। इसमें दो हैं, एक मध्य उच्च भूमि है और दूसरा दक्कन का पठार है। इसे भी अंडरलाइन कर लो, ठीक है, ये अंडरलाइन कर लेना फिर आगे, ठीक है। आगे आगे आता है नर्मदा, जो नर्मदा नदी नदी के उत्तर में प्रायद्वीपीय पठार का वह भाग जो कि मालवा के पठार के अधिकतर भागों पर फैला है, उसे मध्य उच्च भूमि के नाम से जाना जाता है। जो नर्मदा नदी है उसके जो उत्तरी प्रायद्वीपीय पठार का भाग है जो उसे क्या मध्य उच्च भूमि के नाम से जाना जाता है, ठीक। तो इसे भी अलग से अंडरलाइन कर लेना। विंध्य श्रृंखला दक्षिण में दक्षिण में सतपुड़ा श्रृंखला तथा उत्तर पश्चिम में अरावली से घिरी हुई है। जो विंध्य श्रृंखला है ये दक्षिण में क्या है, सतपुड़ा पहाड़ियों से और उत्तर उत्तर पश्चिम में अरावली पहाड़ियों से घिरी हुई है। पश्चिम में यह धीरे धीरे राजस्थान के बलुई तथा पथरीले मरुस्थल से मिल जाता है। ये राजस्थान में क्या है, बलुई तथा पथरीले, राजस्थान में वैसे भी रेत वगैरह ज़्यादा है और पथरी पहाड़ियाँ भी हैं। इस क्षेत्र में बहने वाली नदियाँ, अब राजस्थान में कौन कौन सी नदियाँ बहती हैं? चंबल, सिंध, बेतवा तथा केन दक्षिण पश्चिमी से उत्तर पूर्वी की तरफ बहती हैं। इस क्षेत्र में जो ये राजस्थान से बलुआ और मरुस्थल की तरफ है। इस प्रकार वे इस क्षेत्र, ठीक है, तो अंडरलाइन इस तरह से कर लेना ये सारा चीज़, और नोट्स में तो पॉइंट टू पॉइंट लिखना, एक एक करके पॉइंट लिखोगे तो ज़्यादा आसानी होगी याद करने में। तो इस प्रकार वे वे इस क्षेत्र के ढाल को दर्शाती है दर्शाती है। मध्य उच्च भूमि पश्चिमी पश्चिम में चौड़ी लेकिन पूर्व की पूर्व में संकीर्ण है। ये जो पश्चिम में है चौड़ी है लेकिन पूर्व में जाते वक्त ये क्या है, पतली हो गई है। इस पठार के पूर्वी विस्तार को स्थानीय रूप से बुंदेलखंड तथा बघेलाखंड के नाम से से जाना जाता है। इसे काफ़ी सुना होगा बुंदेलखंड और बघेलाखंड, ठीक है ना, ये पठारी एरिया है सारे। इसके इसके और पूरब के पूरब के विस्तार को दामोदर नदी द्वारा अपवाहित छोटा अपवाहित छोटा नागपुर का पठार दर्शाता है। और इसी के जो पूरब साइड में जाओगे तो उसे क्या कहता है कि ये छोटा नागपुर का पठार है, ठीक है। तो ऐसे हाईलाइट कर लेना बेटा, ठीक है ना, अंडरलाइन कर लेना, हाईलाइट नहीं कर सकते तो अंडरलाइन नहीं तो हाईलाइटर से अपने बुक में हाईलाइट भी कर सकते हो। यहाँ एक साथ कर रखा है लेकिन आप line wise line to line करते जाना। और नोट्स में तो कोशिश करना कि जैसे अब यहाँ से लिखा, ठीक, एक पॉइंट हो गया, फिर उसके बाद दूसरा पॉइंट, आंसर भी जितना होगा आप क्वेश्चन जैसे पेपर वगैरह में भी आंसर कोशिश किया करो कि पॉइंट टू पॉइंट लिखने के लिए, ठीक है ना, पॉइंट टू पॉइंट लिखने से ज़्यादा अच्छा होता है। आगे देखते हैं, दक्षिण का पठार एक त्रिभुजाकार भूभाग है जो नर्मदा नदी के दक्षिण में स्थित है। उत्तर के उत्तर में इसके चौड़ा आधार पर सतपुड़ा की श्रृंखला है। उत्तर में जब ये चौड़ा है, जहाँ पे चौड़ा आधार इसका बेस है जो पठार का, उस पर क्या है, सतपुड़ा की पहाड़ियाँ हैं। जबकि महादेव, कैमूर कैमूर की पहाड़ियाँ तथा मैकाल श्रृंखला इसके पूर्वी तट पर विस्तार है, पूर्, पूर्वी विस्तार है, इसके पूर्वी विस्तार में ये है। जहाँ पे पूरब साइड में बढ़ा तो वहाँ के इसके विस्तार में। तो यहाँ एक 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 पहाड़ियों का नाम है, देखो महादेव, कैमूर और की पहाड़ियाँ, मैकला श्रृंखला, पहाड़ी श्रृंखला है, ये सारा इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चंस में आता है, ठीक है। भारत के भौतिक मानचित्र पर इन पहाड़ियों एवं श्रृंखलाओं की स्थिति को ज्ञात कीजिए। अब इसमें बताइए कि ये किस किस जगह है, ठीक है ना, तो इसको हाईलाइट कर लो।
भारत के भौतिक मानचित्र पर इन पहाड़ियों एवं श्रृंखलाओं की स्थिति को ज्ञात करें। दक्षिण का पठार पश्चिम पश्चिम में ऊंचा एवं पूरब की ओर कम ढाल वाला है। जो कह रहा है कि दक्षिण का जो पठार है पश्चिम में तो ऊंचा है लेकिन पूरब में कम ढाल वाला है, मतलब इधर से ऐसे ढाल है इसका, ठीक है। <clears throat> तो जिसे स्थानीय रूप से मेघालय, कार्बी एंग, एंगलोंग पठार तथा उत्तर कचार पहाड़ी के नाम से जाना जाता है। तो ये भी इम्पोर्टेंट है, इसे भी अंडरलाइन कर सकते हो। यह एक भ्रंश के द्वारा छोटा नागपुर पठार से अलग हो गया है। भ्रंश के द्वारा ये मतलब क्या हुआ, एक बार वहाँ से अलग हो गया। पश्चिम से पूर्व की ओर तीन महत्वपूर्ण श्रृंखलाएं गारो, गारो खासी और जै, जैंतिया है। ये सारा इंपॉर्टेंट है तो इसको भी अंडरलाइन कर लेते हैं। तो इस तरह से इसे अंडरलाइन कर सकते हो या तो हाईलाइट कर लेना, ठीक है। ये सारा ही मतलब लगभग इंपॉर्टेंट है। देखो उत्तरा कचार पहाड़ी के नाम से जाना जाता है और यह एक भ्रंश घाटी द्वारा, फिर अभी पूछ सकता है कि जो नागपुर का पठार है ये अलग कैसे हुआ, तो ये भ्रंश घाटी छोटा नागपुर का पठार अलग करती है इसको, भ्रंश जो घाटी थी उसे अलग कर देती है, ठीक है, भ्रंश के द्वारा। पश्चिम एवं पूर्व की ओर तीन महत्वपूर्ण श्रृंखलाएं हैं, गारो खासी और तथा जै जैती जैंतिया, ठीक है ना, जैंतिया है ये, इनके ये प्रवर श्रृंखला है। आगे जाए, दक्षिण के पठार के पूर्व एवं पश्चिम सिरे पर क्रमशः पूर्वी तथा पश्चिमी घाट स्थित है। जो दक्षिण का पठार है पूर्वी पूर्वी एवं पश्चिमी सिरे पर क्या है, पूर्वी तथा पश्चिमी घाट स्थित है। पश्चिमी घाट पश्चिमी तट के समांतर स्थित है। ये सतत है तथा उन्हें केवल दर्रों के द्वारा ही पार किया जा सकता है। ये मतलब दर्रे जो पतले रास्ते होते हैं, सकरे रास्ते, उन्हीं के द्वारा इसे पार किया जा सकता है। भारत के भौतिक मानचित्र में था, थाल घाट, भोर घाट तथा पाल घाट की स्थिति ज्ञात करें। करें कि ये जो भारत के मानचित्र में थाल घाट, भोर घाट और पाल घाट दिया गया, तो याद देखें तो ये आप मैप में देख लेना। पश्चिमी घाट पूर्वी घाट की अपेक्षा ऊंचे हैं। जो पश्चिम घाट है पूर्वी घाट की अपेक्षा क्या है, ऊंचे है, तो पहले भी हमने बताया। पूर्वी घाट के 600 मीटर की औसत ऊंचाई की तुलना में पश्चिमी घाट की ऊंचाई 900 से 1600 मीटर है। पूर्वी पूर्वी घाट का विस्तार महानदी घाटी से दक्षिण में नीलगिरी तक है। तो अंडरलाइन कर लेते हैं इसे भी। तो ये पूर्वी घाट का विस्तार सतत नहीं है और ये अनियमित देखा, यहाँ से ऐसे हाईलाइट कर लेना, फिर ये वाली सारी लाइन अंडरलाइन कर, सॉरी अंडरलाइन कर लेना। घाट का विस्तार महानदी घाटी से दक्षिण में नीलगिरी तक है। पूर्वी घाट का विस्तार सतत नहीं है, ये अनियमित एवं अनियमित है एवं बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियों ने इनको काट दिया है। जो बंगाल की खाड़ी में जो नदियाँ गिरती हैं ये इसे अलग कर देती हैं। पश्चिमी घाट में पर्वतीय वर्षा होती है। जो पश्चिम घाट है उसमें पर्वतीय वर्षा होती है। यहाँ वर्षा घाट के पश्चिम ढाल पर आर्द्र हवा के टक टकराकर ऊपर उठने के कारण होती है। तो यहाँ यहाँ जो पश्चिमी घाट में बारिश होती है तो उसका कारण भी दिया हुआ है, तो इसे भी अंडरलाइन कर लेते हैं। देखो, यह वर्षा जो घा, वर्षा घाट के पश्चिम ढालों पर आर्द्र हवा के टकराकर ऊपर उठने के कारण होती है। पश्चिमी घाट को विभिन्न स्थानीय नामों से जाना जाता है। जो पश्चिम घाट है उसको भी अलग अलग नामों से जाना जाता है। जब पश्चिम घाट की ऊंचाई उत्तर से दक्षिण की ओर बढ़ती है, इस भाग के उप शिखर ऊंचे हैं, जैसे अनाई अनाईमुड़ी अनाईमुड़ी दो हज़ार छः सौ पंचानवे मीटर तथा डोडा बेटा दो हज़ार छः सौ तैंतीस मीटर। पूर्वी घाट का सबसे ऊंचा ऊंचा शिखर महेंद्रगिरी है, ये पंद्रह सौ मीटर है, ठीक है ना। जो पूर्वी घाट का सबसे ऊंचा पर्वत है ये ये पश्चिमी घाट के थे और ये पूर्वी घाट के पंद्रह सौ मीटर जो महेंद्रगिरी है। पूर्वी घाट के दक्षिण पश्चिम में से शेवराय तथा जावेड़ी की पहाड़ियाँ हैं। जो पश्चिम, जो दक्षिण और पश्चिम में है जो सेवराय तथा जावड़ी की पहाड़ियाँ हैं। तो आगे देखते हैं, स्थित हैं। उडंग मंडलम जिसे जिसे ऊटी के नाम से जाना जाता है। जो उडंग मंडलम है इसे ऊटी के नाम से जाना जाता है तथा कोलाइड कोलाइड कनाल जैसे कि प्रसिद्ध पहाड़ियाँ नगरों की स्थित स्थिति मानचित्र में ज्ञात कीजिए। तो इसकी भी स्थिति जो है अपने मानचित्र में देख लेना। तो यह है यह है ऊटी का जो नाम है इसको भी। प्रायद्वीपीय पठार की एक विशेषता यह पाई जाने, यहाँ पाई जाने वाली काली मृदा है, ठीक है, जिसे दक्कन ट्रैप के नाम से भी जाना जाता है। इसे दक्कन ट्रैप के नाम से भी जाना जाता है, जो काली मृदा है। इसकी उत्पत्ति ज्वालामुखी से हुई है, इस इसलिए इसे शैल शैल अग्नेय है। इसकी जो शैलें हैं वो अग्नेय हैं।
अभी एक पेज और है।
इसको भी अंडरलाइन कर लेना, जो प्रायद्वीपीय पठार की है, ठीक है, जो दक्कन ट्रैप के नाम से भी जाना जाता है। इसकी जो उत्पत्ति ज्वालामुखी से हुई थी, ज्वालामुखी से जो शैल थी ये अग्नेय शैल जाने जाता है। वास्तव में इन शैलों का समय के साथ अपरदन हुआ है, जिससे, जिनसे काली मृदा का निर्माण हुआ है और इसी शैल से क्या है, काली मृदा का निर्माण हुआ है। अरावली की पहाड़ियाँ प्रायद्वीपीय पठार के पश्चिम एवं उत्तर पश्चिम किनारों पर स्थित है। ये बहुत अधिक अपरदित एवं खंडित पहाड़ियाँ हैं। ये गुजरात से लेकर दिल्ली तक दक्षिण पश्चिम एवं उत्तर पूर्व दिशा में फैली हुई है।
ठीक है, दूसरा इंपॉर्टेंट लाइन है सारी लगभग हर पैराग्राफ में, तो अंडरलाइन करके इसे नोट्स में लिख लेना। अगली हेडिंग हमारी आती है भारतीय मरुस्थल। अरावली पहाड़ी के पश्चिमी किनारे पर थार का मरुस्थल स्थित है। जो अरावली की पहाड़ियाँ हैं ना, उसके पश्चिमी किनारे पर क्या है, थार का मरुस्थल स्थित है। यह <clears throat> बालू के टीलों, डिप, बालू के टिब्बों से ढका हुआ है, ढका हुआ एक तरंग, तरंगित मैदान है। मतलब एक टाइम से बालू बालू जैसे उस पर ढके पड़े हैं, वो पूरा बालू के टीले की तरह बना हुआ है, तो पूरा मैदान जो है बालू से ढका हुआ है। इस क्षेत्र में प्रति वर्ष डेढ़ सौ मीटर मिलीमीटर से भी कम वर्षा होती है। जो ये जो मरुस्थलीय भाग है, भारत का जो मरुस्थल था, थार का मरुस्थल है, इसमें डेढ़ सौ मिलीमीटर से भी कम बारिश होती है, मतलब सबसे कम बारिश होती है यहाँ पे। इस शुष्क जलवायु वाले क्षेत्र में वनस्पति बहुत कम है। जब वहाँ पे नमी नहीं होती, वहाँ बारिश कम होती है, तो वनस्पति भी कम होंगे। वर्षा ऋतु में ही कुछ सरिताएँ दिखती हैं। यहाँ पे सिर्फ बारिश का जब पानी होता है, जब बारिश होती है तो उसी टाइम में सिर्फ कुछ नदियाँ दिखती हैं, उसके बाद सारी सूखी पड़ जाती हैं और उसके बाद वे बालू में ही विलीन हो जाती हैं और पर्याप्त जल नहीं मिलने मिलने से वे समुद्र तक नहीं पहुँच पाती हैं। वे केवल वे केवल केवल लूनी ही इस क्षेत्र में, क्षेत्र की सबसे बड़ी नदी है। अगर खाली देखा जाए तो सिर्फ में इसमें एक बड़ी नदी सिर्फ लूनी है, लूनी नदी है जो कि इस क्षेत्र में एकमात्र नदी है। बरकान अर्धचंद्राकार बालू का टीला, जो बरकान है वो आधा चाँद की तरह दिखता है, टीला है, और का विस्तार बहुत अधिक क्षेत्र क्षेत्र पर होता है। जो इसका विस्तार है बहुत अधिक क्षेत्र पर होता है, लेकिन लंबवत टीले भारत पाकिस्तान सीमा के समीप प्रमु-, प्रमुखता से पाए जाते हैं। कह रहा है कि जो लंबे टीले हैं, लंबवत टीले जो हैं भारत और पाकिस्तान के बॉर्डर पर ज़्यादा दिखाई देते हैं। यदि आप जैसलमेर जाएं तो बरकान के मशहूर के समूह देख सकते हैं। कह रहा है कि अगर आप जैसलमेर जाएंगे तो वहाँ जाते वक्त रास्ते में क्या है कि हम इसको देख सकते हैं, बरकान के जो समूह हैं वो देख सकते हैं। जैसे पानी वानी भरने वाले ये सब दूर से पानी भर के लेके आते हैं तो ये रास्ते में दिख जाएंगे। आगे आता है <clears throat> तटीय मैदान। बहुत छोटा छोटा टॉपिक इसमें दे रखा है। जैसा कि मैंने बताया कि अगर यूपीएससी का रिवीजन करके नोट्स बनाना है तो इसके लिए बहुत ही अच्छा है ये। यहाँ से थोड़े थोड़े वर्डों में बड़ी बड़ी चीज़ें समझाने की कोशिश की गई है सरल शब्दों में।
अगला है तटीय मैदान। प्रायद्वीपीय पठार के किनारे किनारों संकीर्ण तटीय पट्टियों का विस्तार है। जो इसके प्रायद्वीपीय जो पठार हैं इसके किनारे क्या है, संकीर्ण है और तटीय पट्टियों का इस पर विस्तार है। यह पश्चिम में अरब सागर से लेकर पूर्व में बंग, बंगाल की खाड़ी का तक विस्तृत है। कह कि पश्चिम में जो ये पश्चिमी तट से लेकर ये कहाँ तक है, बंगाल की खाड़ी तक है। पश्चिमी तट पश्चिमी घाट तथा अरब सागर के बीच स्थित यह संकीर्ण मैदान है। कह रहा कि पश्चिमी तट और पश्चिमी पश्चिमी घाट के बीच में जो ये क्या है, एक संकीर्ण मैदान है। इस मैदान के तीन भाग हैं। तट के ऊपरी भाग को कोकण कोकण, मुंबई तथा गोवा, मध्य भाग को कन्नड़ मैदान एवं दक्षिणी भाग को मालाबार का तट कहा जाता है। इनके अलग अलग हिसाब से इनका दिया हुआ है। जैसे कि देख सकते हैं कि तट जो तट के हिसाब से इनको नाम भी अलग अलग दिया हुआ है। तो कोकण कोकण है और मध्य भाग को कन्न कन्नड़ मैदान एवं दक्षिण भाग को मालाबार का तट कहा जाता है। बंगाल की खाड़ी के साथ विस्तृत विस्तृत मैदान चौड़ा एवं समतल है। बंगाल की खाड़ी के साथ जो मैदान लगा हुआ है वो चौड़ा और काफ़ी लंबा है। उत्तरी भाग में इसे उत्तरी सरकार उत्तरी सरकार कहा जाता है। जो ये जो मैदान फैला हुआ है उत्तरी भाग में इसे उत्तरी सरकार कहा जाता है, जबकि दक्षिण भाग भाग कोरोमंडल तट के नाम से जाना जाता है। और दक्षिण भाग में क्या है कि इसको कोरोमंडल के नाम से जाना जाता है। बड़ी नदियाँ जैसे कि महानदी, गोदावरी, कृष्णा तथा कावेरी इस तट पर विशाल डेल्टा का निर्माण करती हैं। और ये सारी नदियाँ क्या है, एक बड़े डेल्टा का निर्माण करती हैं। चिल्का झील पूर्वी तट पर स्थित एक महत्वपूर्ण भूलक्षण है। ठीक है, जो चिल्का झील है ये जमीन पूर्वी तट पर स्थित है और इसे अंडरलाइन कर लेना, ठीक, ये भी इम्पोर्टेंट है। झील का जब पूछता है तो आता है उसमें। चिल्का झील भारत में खारे पानी की सबसे बड़ी झील है। यह उड़ीसा में महानदी डेल्टा के दक्षिण में स्थित है। तो सबसे ज़्यादा खा, खारा पानी की झील जो है वो चिल्का झील है। उसके बाद आता है द्वीप समूह। द्वीप समूह क्या होता है? आप पहले ही देख चुके हैं कि भारत का मुख्य स्थल भाग अत्यधिक विशाल है। इसके अतिरिक्त भारत में दो द्वीपों का समूह भी स्थित है। कह रहे हैं कि भारत का जो भूभाग है बहुत विशाल है और जिसमें मतलब इतना बड़ा भी नहीं है कि सबसे बड़ा हो जाए, वो सातवें नंबर पे आता है। ठीक, तो सातवें नंबर पे भी आने से मतलब बहुत बड़ा ही है, विशाल तो है। इसके अतिरिक्त भारत में दो द्वीपों का समूह भी स्थित है। क्या आप इन द्वीपों द्वीप समूहों को पहचान सकते हैं?
केरल के मालबार तट के पास, केरल के मालबार तट के पास स्थित लक्षद्वीप की स्थिति को ज्ञात कीजिए। द्वीपों का यह समूह छोटे प्रवाल द्वीपों से बना बना है। पहले इनको, उनको लकादीव लकादीव और मिनिकाय तथा एमीन द्वीप अमीन द्वीप के नाम से जाना जाता था। सन उन्नीस सौ तिहत्तर में इसका नाम लक्षद्वीप रख दिया गया। यह बत्तीस वर्ग किलोमीटर के छोटे से क्षेत्र में फैला है। फैला है। करावती द्वीप लक्ष, लक्षद्वीप का प्रशासनिक मुख्यालय है। जो करावती द्वीप है वो लक्षद्वीप का क्या है? प्रशासनिक कार्यालय है। इस द्वीप समूह पर पादप तथा जंतु के बहुत बहुत से प्रकार पाए जाते हैं। यानी कि इस पे जो है कि बहुत से मतलब कई प्रकार की प्रजातियाँ जीवों की उसमें पाई जाती हैं। इस द्वीप पर, द्वीप समूह पर पादप तथा जंतुओं के बहुत से प्रकार पाए जाते हैं। पिटली द्वीप पिटली द्वीप जहाँ मनुष्यों का निवा, निवास नहीं है, वहाँ एक पक्षी अभयारण्य है। कह कि इस द्वीप पे इंसान नहीं रहते हैं, बाकी पक्षी वगैरह बहुत रहते हैं जो ये नुकसान पहुँचा देते हैं इंसानों को। कावारती द्वीप कावारती द्वीप लक्षद्वीप का प्रशासनिक मुख्यालय है। इस द्वीप समूह पर पादप तथा जंतुओं के बहुत से प्रकार पाए जाते हैं। पिटली पिटली द्वीप जहाँ मनुष्य का निवास नहीं है, अंडरलाइन कर लेना कि जहाँ मनुष्य का निवास नहीं है वो कौन सा द्वीप है? पिटली द्वीप नहीं है, वहाँ एक पक्षी अभयारण्य है। अब बंगाल की खाड़ी में उत्तर से दक्षिण की तरफ फैले द्वीपों की श्रृंखला की ओर ध्यान दीजिए। ये अंडमान एवं निकोबार द्वीप है। द्वीप समूह आकार में संख्या आकार में बड़े संख्या में बहुल तथा बिखरे हुए होते हैं। यह द्वीप समूह मुख्यतः दो भागों में बटे होते हैं। कह कि ये जो द्वीप समूह है आकार में बड़े होते हैं और ये बिखरे से होते हैं अलग अलग ही जगह, और ये समूह जो है कि दो भागों में बांटा गया है। उत्तर में अंडमान तथा दक्षिण में निकोबार। जो इस द्वीप समूह को है दो भागों में बांट दिया गया, अंडरलाइन कर लेना ये वाला। उत्तर में अंडमान और दक्षिण में निकोबार हो गया। यहाँ माना जाता है कि यह द्वीप समूह निमज्जित निमज्जित पर्वत श्रेणी के शिखर हैं। जो ये द्वीप समूह थे वो किसके हैं? निम, निमज्जित पर्वत श्रेणी के शिखर हैं। यह द्वीप समूह देश की सुरक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। कह रहा है कि ये जो पर्वत श्रेणी है, खैर पर्वत श्रेणी पहले भी बताया था कि मतलब जो हिमालय है वो हमारे देश की रक्षा करता है। यहाँ से ठंडे मौसम, ठंडी जलवायु को उधर जाने नहीं देता, गर्म जलवायु को नहीं जाने देता, बादलों को रोकता है, नहीं तो वरना बारिश यहाँ पे कम होती है और दूसरी जगह पे ज़्यादा हो जाती है।
के लिए बहुत महत्वपूर्ण है और इन द्वीप इन द्वीप समूहों में पाए जाने वाले पादप एवं जंतुओं में बहुत अधिक विविधता है। ये द्वीप विषुवत वृत्त के समीप स्थित हैं। अब यहाँ पे अंडरलाइन करने वाली चीज़ है कि ये द्वीप जो है विषुवत वृत्त के निकट स्थित है। एवं यहाँ की जलवायु विषुवतीय है तथा यहाँ घने जंगल आच्छादित हैं। कह रहा है कि यहाँ घने जंगल पाए जाते हैं और यहाँ की जलवायु जो है विश्व, विषुवती है विषुवती है। भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी अंडमान तथा निकोबार द्वीप समूह के बैरन द्वीप पर स्थित है। कह रहा कि जो इसका द्वीप समूह है वो कहाँ स्थित है? बैरन द्वीप पर स्थित है। विभिन्न भू भू आकृति विभागों का विस्तृत विवरण प्रत्येक विभाग की विशेषताएँ स्पष्ट करता है, परंतु यह स्पष्ट है कि ये विभाग एक दूसरे के पूरक है। कह रहा है कि इसके जो अलग अलग जो भूगोल के एक दूसरे के भाग हैं, अगर शाखाएँ देखी जाए तो ये एक दूसरे के पूरक हैं, एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं और वे देश के प्राकृतिक संस्थानों में समृद्धि बनाती हैं। उत्तरी पर्वत जल एवं वनों की प्रमुख स्रोत हैं। उत्तर में जो पर्वत हैं वो जल एवं वनों के प्रमुख स्रोत हैं। उत्तरी मैदान देश के अन्न भंडार हैं। जो उत्तर के जो मैदान है वो देश के अन्न भंडार हैं। वहाँ खेती अच्छी होती है, जानते ही हो। इस, इनसे प्राचीन सभ्यताओं के विकास को आधार मिला है और इन्हीं से क्या है कि पुरानी सभ्यताओं को आधार मिला है विकास का। पठारी भाग खनिज के भंडार हैं जिस, जिसने देश के औद्योगिकीकरण में विशेष योगदान, विशेष भूमिका निभाई है। तट, तटीय क्षेत्र मत्स्य और पोत संबंधी क्रियाकलापों के लिए उपयुक्त स्थान है। जो ये मत्स्य पालन, मछली पालन के लिए क्या है कि ये बहुत अच्छा जग क्रियाकलाप के लिए क्या है कि उपयुक्त जगह है। इस प्रकार देश की विविधता, भौतिक आकृति भविष्य में विकास की अनेक संभावनाएँ प्रदान करती हैं। कह रहा कि जो हमारे देश की जो विविधताएँ हैं, इसी विविधता की वजह में मतलब आगे के जो बहुत से ऐसे कह सकते हैं ऑप्शन है, जैसे बहुत से काम है जिनमें सहयोग कर सकती है सुधार में। तो यहीं तक था आपका चैप्टर चैप्टर ख़त्म, ऑलमोस्ट आपका चैप्टर ये ख़त्म हो चुका है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, ठीक। कमेंट करके अगर आपको कोई चैप्टर चाहिए, वीडियो को लाइक लाइक और शेयर ज़रूर करें, और आपको कोई चैप्टर चाहिए तो कमेंट्स में ज़रूर हमें कमेंट करें, ठीक है। Okay, thanks students.